हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ ना एहलितों टेलेफून कॉलों खुफी हरापतों और गयर कानूनी फैसलों के दरिये किसी के हाथ पाऊं ना बाने जाएं और किसी डाड़ने के लिए हर रोज एक नई तील और नई धील का इंतराम न किया जाएं उन्हें धब की देकर कौम पर मसलत करने के मनसूबे ना बनाये जाएं लाड़ले को मसलत करने का मनसूबा ना मनसूर नवास शरीफ ने नारा लगा दिया आज भी अवामी रहनुमाओं को इबरत का निशान बनाया जा रहा है गुलाम जब वुरियत मुल्क की दिफा नहीं कर सकती साबिक वजिर आजम की इस नाबाद में प्रेस कानफरेंस सारे रास खोलने की धंपी ये कारवाईया ना रुकी तो मैं यहीं सारे सबूत और सारे शवायत कौम के सामने रगद हूँ मैं बताओंगा कि अब क्या कुछ हो रहा है और किस तरह इंतखाबी अमल पर अपनी मर्जी मुस्तलत करने की कोशिश की डारी है अबामी राये से खेलनी के नताइच हम बहुत भुगच चुके है गुराम जमूरियत आमरियत ही की शकल होती है अमरीकी सदर को यह मालूप होना चाहिए ये दो हजार एक हैना आज यहाँ पर किसी डिक्टेटर की उपनानी है शायद हकान अबाजी को ऐसी हिकमत अमली वजा करें जिस से हमें अमरीकी इमदाद की हाज़त भागी न रहे वजिर आजम को इमदाद न लेने की हिकमत अमली बनाने की हिदायत ये दोर आमरियत नहीं जमूरियत है नवाज शरीफ का टरम्प को पैगाम हुबल वतनी पर सवालात उठाने के बजाए खुद एहतसादी पर जोर हमें अपने घर की खबर जरूर देनी चाहिए और सोचना चाहिए कि दुनिया हमारे बारे में मनफी सोच क्यूं रखती है लेकिन मेरे इस दर्दमाना दर्दमंदाना मश्रिक ना सरफ नजर अंदास किया जाता रहा बल्के इसे कभी डॉन लीक्स और कभी कोई और नाम देकर मेरी उप्बलवत्नी पर सवाल उठाएगे निया सहाथ साजेश और खट्शाथ सामने लाएं बताया जाए पसे परदा खुवतें कौन सी है नवास चरीफ ने किस किस की हकुमत खतम की ये राज भी बेनकाब किया जाए पीपल्स पार्टी का मुतालबा अगर ये ना हुआ तो मैं बता दूँगा अगर वो ना हुआ तो मैं ये बता दूँगा हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि भाई आप बता भी तो दे वो एक लतीफा है पंजाबी का पूरा तो नहीं सुना सकता पैमरा वाले नोटस बिजवा देंगे लेकिन वो उसमें आखर में वो मरासी कहता है कि होन पाहिजन शिकायत ही लगेगी बता दूँगा बता दूँगा कहने वालो अब बता ही दो नवास शरीफ ने मैट से पहले ही भागने की तैयारी कर ली बीटी आई का दावा नवास शरीफ ने इलेक्शन खुबूल ना करने का ऐलान कर दिया शेख रशीद का रद्बे अमर इलेक्शन कमिशन नई आईनी तर्मीम के तहट हलका बंदियां करने के लिए तैयार विफाकी काबिना ने मर्दम जमारी के उबूरी नतायच शाया करने की मनजूरी दे दी बलुचिस्तान की बदलती सियासत मखलूत हुकूमत का बहरान शदीद तुभाई वजीर दाखला सेर्फरास बुक्ती की बरतर्पी का नोटिफिकेशन जारी वजीर आला के मौामने खुसूसी प्रिंस एहमद अली ने भी साथ छोड़ दिया नवाज शरीफ मरियम और कैप्टन रिटार्ट सफदर के खिलाफ नैब रेफरेंसिस की समाथ एसी सी पी की दस्तावजाद पढ़ ही नहीं जमा होते हुए देखी गवाह का बयान तीन गवाहों के बयानात कलम बंद नौजन मरी को मजीद छे की तलबी शरीफ खांदान का नैब से तावन ना करने का फैसला ट्राइल के दौरान किसी किसी किसम के बयानात कलम बंद कराना मुनासिब नहीं होगा नवाज शरीफ ने कावमी इतसाब योरो के नोटिस का जवाब दे दिया तीन अरब रुपे के ठेकों में जाली स्कीमों के जरीए खुर्द बुर्द का इल्जाम शेमेर नैब ने कैप्टन रेटार्ट सब्दर के खिलाब दरफास पर तहकीकात का हुकम दे दिया जाइदाद जबतगी का मामला इसाथजार ने पैसला चालेंज कर दिया इतराजात इसाब अदालत में जमा नैप से दस जनुरी तक जवाफ तरफ Pakistan has played a double game for years That game is not acceptable to this administration We expect far more cooperation from Pakistan in the fight against terrorism Pakistan is not fulfilling its obligations We know that Pakistan can do more to fight terrorism and we want them to step up and do that पुर्बानिया नजर अन्दाज पाकिस्तान पर double game खेलने और देशतगर्दों की पुश बना ही खारजा पॉलिसी का हिस्सा होने का इल्जाम अमरीका ने 225 मिलियन डॉलर इमदाद रोकने की तज़्दीक कर दी अमरीका अपनी गलतियों और नाकामियों का इल्जाम दूसरों पर ना लगाए एक दामाग का इतराफ ना किया तो तावन पर नजरसानी कर सकते हैं अक्वाम मुतहदा में पाकिस्तानी मंदूब मलीहा लोधी का जवाब बहरी जहरियत का मूत और जवाब देने की स्कलाहियत का भरपूर मुझाहरा अंदूनेवल तयार हर्बा नेवल क्रूज में जाई का काम याब तर्ज़बा बैरूनी मुमालिक पर इनहसार कम से कम करने की जरूरत है नेवल चीप की गुपतबूर ती आईए के सेबर सिस्टम में फनी खराबी दुनिया भर से राबता मुनकता टिक्टो की फरोग रुग गई बोर्डिंग कार्ड जारी नहोने से परवाजों का शेडियूल मुतासिर कराची की बलदिया फेक्टरी को आग लगाने के ठोस चवाहिद मरकजी किरदार रह्मान गोला की दर्फास ते जमानत मुस्तरब रौट सिदेखी को मुल्जिम बनाने की दर्फास पर फैसला 6 जन्वरी तक माख़ए गुजरवाला में सरकारी स्कूल पर कबजे की कोशिश तलबा ने माफिया की इड से इड बजा दी सामान उठाकर बाहर फैंक दिया मुल्जिम गिरफतार शाह से ज्यादा शाह के वफदार हर हद पार पंजाब एग्जैमिनेशन कमिशन ने आठी जमात की इमतिहानी डेट शीट पर शहबास शरीत की तस्वी चाप दी अर्मी चीफ क्या राज खुलने जा रहे हैं ये भी आपको बताएंगे लेकिन पहले से पसालार की बात करते हैं आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने शिमाली वजिरस्तान का दौरा किया है आईस्पिया की जाने से बताया जा रहा है कि आर्मी चीफ ने विरान शाह में यादगार शहदा पर फूल चड़ाए जी हाँ आपको बताएं कि आर्मी चीफ को आर्ज़ी तोर पर नकल मकानी करने वले अफराद की बहाली से भी आगाह किया गया जी ओसी मेरांग चाह ने आर्मी चीफ को सेकिरिटी सिर्टेहाल पर ब्रीफिंग दी है इसे पर बात करेंगे हमासत मौजूद है दुने ने उसके नुमाइंदे मुहमद इमरान इमरान बताएगा ब्रीफिंग में क्या बताया गया जी जी उसी जो है शुमारी विजरिस्तान उन्होंने बड़ी तफसीली ब्रीफिंग दी दो तीन एहम मौजवात थे एक आर्वी तोर पर जो लोगों ने नकल मकानी की थी उनकी बाहली के हमाले से बताया गया उसके लवाज़ जो इस आलाके में जो समाजी तरक्याती प्रोग्राम का एक सलसला जारी है जाने से उसके बारे में भी तफसीली ब्रीफिंग दी गई तीसरा एहम एजन्डा जो इस वकत पाक अफ़ान बॉर्डल के उपर जो बार लगाई जारी है और उसके साथ साथ ने केले तामीर और चेक पोस्ते तामीर की जारी है उसके हमाले से भी आर्वी चीफ को अधा किया गया और आर्वी चीफ ने जो उस पूरी फैंसिंग का और उनकिलों का जायदा भी लिया वहां पर याद़ारे शोधा पर पूलों की चाधर बिच्छाई बेत्रीन काम और जल्दी काम करने के हमाले से जो फार्मेशन है उसका आर्वी चीफ ने उनकी काम को सरा हा ठीक है बहाँ शुक्री है मुहमद इमरान और सियासत में आज पिर लाडले की गुन्ट सुनाई दी हर रोज ढील या डील का इंतजाम किया जा रहा है इसलामबाद में प्रेस कांफरेंस के दौरान उन्होंने तमाम राज खोलने की धमकी भी दे दी काइड आजम ने कहा था कि अवामी राए कभी गलती पर नहीं होती लेकिन यहां सत्तर साल से इस ससूर पर काम उरा है कि अवामी राए हमेशा गलती पर होती या तो इस राए को अपनी मर्जी के मताबक धालो या अवाम की मर्जी और उनके पसंद के निडर को नमूने खेबरत दुना आज भी एक बार फिर माजी के इसी फरसूदा असूल पर काम शुरू कर दिया गया है कि अवाम की राए का लुख मोड़ दो एंजिनिरिंग के जरीए किसी जमाद का रास्ता रोक लो और किसी लाडले जहेते का रास्ता हमाल कर लो ना एहलितों टेलेफ़न कॉलों खुफिया रापतों और गयर कानूनी फैसलों के जरीए किसी के हाथ पाऊं ना बाने जाए और किसी लाडले के लिए हर रोज एक नई डील और नई डील का इंतराम न किया जाए जो सरव जूट बोतान बिल्जामाद और धर्नों की सियासत करते हैं उन्हें धपकी दे कर कौम पर मसलत करने के मनसूबे ना बनाए जाए वर्दे के पीछे कि ये कारवाईया न रुकी तो मैं यहीं इसलामाबाद में सारे सबूत और सारे शुहायत कौम के सामने रगद गुरस्ता चार सालों की कहानी भी सुनाओंगा और बताओंगा कि यहां क्या कुछ उता रहा है मैं बताओंगा कि अब क्या कुछ हो रहा है और किस तरह इंतखाबी अमल पर अपनी मर्जी मस्सल्ब्र करने की कोशिश की जा रही है हवामी राये से खेलनी के नताइच हम बहुत भुगच चुके हैं अब जहुरियत को सच्ची और खरी जहुरियत रहने दिया जाए इसे अपनी ख्वाहिशों का गुलाम न बनाएँ गुलाम जहुरियत आमजीयत ही की शकल होती है जो कभी भी मुल्क की सलामती और दफा का पहफुज नहीं करसे है और इससे पहले इससाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए नवास शरीफ का कहना था कि उन्हें एक ख्याली तंखा पर निकाला गया जिसने एतिराफ जर्म किया उसे छोड़ दिया गया वो सादिक और अमीन करार पाया इमरान खान ने एमनेस्टी का इस्थमाल किया इमनेस्टी को استवाल किया आम माफी अ्र्दू में तरजमा क्या इमनेस्टी का आम माफी आम माफी उस में इमरान खान ने जो अपनी इंकम जो थी उनके पास जो पता नहीं उन्होंने कहां से हासल की थी जो पैसा था कहां से हासल किया था उस पे उन्होंने माफी मागी और आप में उसे पहले सुन चुके हैं कि इमरान खान के लाखों पाउंड जो क्रोड़ों क्रो इत्राफ किया है। कौन सी हैं ? कमर्जमान कायरा ने सवाल किया कि नवाज शरीफ ये भी बताएं कि उन्होंने किस कि हकुमत खत्म की नवाज शरीफ सीधा सीधा एदारों की तरफ इशारा कर रहे हैं विबल्स पार्टी पंजाब के सद्र कमर जमान काईरा ने दुनिया ने उससे गुफ्टू की इसके दौरान उनका कहना था कि मिया सहब बताएं कि साज़िश कौन कर रहा है हाद दो कर दो पीटी आई भी पीछे पड़ी है फवाच उद्री ने सवाल किया क्या साओधी रॉयल किचन में शरीफ बरादरान को सिरी पाए और शाही डिशिस बनाने के लिए बुलाया गया था उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ हिम्मत करके अब बता ही दें कि साज़िश कौन कर रहा है तर्जमान पीटी आई का कहना था कि साबिख वजिराजम ने गुजश्चता इंतिखाबात में धांदली का इतराफ कर लिया अगर ये ना हुआ तो मैं बता दूँगा अगर वो ना हुआ तो मैं ये बता दूँगा हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि भाई आप बता भी तो दे एक लतीफा है पंजाबी का पूरा तो नहीं सुना सकता पैमरा वाले नोटस बिजवा देंगे लेकिन वो उसमें आखर में वो मरासी कहता है कि मौन पाहिजन शिकायत ही लगेगी दो बड़े इतराफात आज नवाज शरीफ साब ने अपनी प्रेस कांफरेंस में किये पहला इतराफ ये था कि माजी के इंतखाबात में धांदली की गई ये भी तो बता दें कि माजी के इंतखाबात में जिनको मैनेज किया गया उसमें कौन सा लाडला था जिसने सबसे ज़्यादा इसका फाइदा उठाया इमरान खान जब ये एक बात कर रहे थे और जब ये कह रहे थे कि 2013 के इंतखाबात में धानली हुई पिछले इंतखाबातों में आपको जटवाने के लिए धानली हुई आज आपको ये अतराफ याद आ रहा है आपने पहली बता दिया है कि 2018 के इंतखाबात में हमें शकस्त होने जा रही है और इमरान खान को जटाया जा रहा है अब ये खाड़ा लगा नहीं है और पहलवान भाग गया है उल्ड शक्राइब बता है